नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने channel incredible study with R.P में। और दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ यूपीटीईटी 2017 के कोर्ट अपडेट के बारे में। ये लेटेस्ट कोर्ट अपडेट है, अभी अभी आज ही ऑर्डर अपलोड हुआ है और इसमें क्या क्या आपको नई जानकारी मिल सकती है वो मैं पूरी जानकारी आपको दूंगा। तो सबसे पहले कुछ लोग कह रहे हैं कि अड़सठ पाँच सौ में नियुक्त अभ्यर्थियों की नौकरी जाएगी। तो जो ऑर्डर आया है दोस्तों, उसके बारे में मैं आपको जानकारी दे देता हूँ कि ऑर्डर ये आया है कि जो तीन प्रश्न, तीन नंबर समान रूप से सभी को दिए जाएंगे, क्योंकि तीन प्रश्न, तीन प्रश्नों के जो उत्तर थे वो p-n-p के द्वारा गलत दिए गए थे। ठीक है, तो पहले आप ये समझ लीजिए, थ्री मार्क्स आपको यूपीटीईटी 2017 में जो पास आउट हैं उनको थ्री मार्क्स सभी को दिए जाएंगे। ठीक है, और दूसरी बात, कुछ लोग कह रहे हैं कि क्या अड़सठ पाँच सौ में जो नियुक्त हुए हैं उनकी नौकरी जाएगी। तो पहली चीज़ देखिए, जब समान रूप से अंक दिए जाएंगे तो जनरली कोई फेल ही नहीं होगा। ठीक है, और दूसरी बात, मान लीजिए जब इसमें क्या होगा कि जो 2017 में जो टीटी पास हुए हैं और जो तीन रूप से तीन अंक समान रूप से मिल रहे हैं, जो पास होंगे यानी थ्री मार्क्स मिलने के बाद जो भी अभ्यर्थी पास होंगे, तो उन पास अभ्यर्थियों को क्या करेगा, कोर्ट ने ऑर्डर दिया है कि p-n-p परीक्षा नियामक प्राधिकारी, तो एक टाइम पीरियड दिया गया है, वो मैं टाइम पीरियड आपको बता दे रहा हूँ कितना टाइम पीरियड दिया गया है। यहाँ से आप 47 नंबर पे देख लेते हैं कि accordingly the secret examination regulatory authority is directed to declare the result within a period of two month, यानी दो महीने के अंदर रिजल्ट डिक्लेयर करेगी और साथ में ये भी कंफर्म करेगी और कि असिस्टेंट टीचर रिक्रूटमेंट एग्जाम भी होना हो जाना चाहिए कि दो महीने के अंदर। ठीक है, तो यही पूरी जानकारी है और इसे किसी को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जो अड़सठ पाँच सौ में सेलेक्ट हो चुके हैं वो अपनी जॉब अच्छे से करते रहें, उन्हें किसी प्रकार से कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है। तो p-n-p दो महीने के अंदर दोबारा से रिजल्ट डिक्लेयर करेगा और साथ में दो दोबारा एग्ज़ाम कराएगा। और दोबारा एग्ज़ाम कितने होंगे, जैसे मान लीजिए ट्वेंटी थ्री थाउजेंड वैकेंसीज लगभग बच रही थी, तो अड़सठ पाँच सौ वैकेंसी आई थी, तो उसमें से forty one thousand five hundred fifty six candidate select हुए थे, forty one thousand five hundred fifty six candidate select हुए थे। कुछ कैंडिडेट जो बच गए थे उतनी ही सीट्स पर दोबारा रिटन एग्जाम कराया जाएगा। तो ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी जो मैं आपको बताना चाह रहा था। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल ना सब्सक्राइब किया हो चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाली नोटिफिकेशन टाइम पर मिल जाए। Thank you very much for watching this video.